एक नया बदलाव जो पिछले पाँच साल में मैंने देखा हायर एजुकेशन के सेक्टर में, वो ये कि यूनिवर्सिटीज़ में एक बहुत ही सिस्टमेटिक सोच समझ कर एक तरीके से साजिश की तरह abvp का उन्होंने इस्तेमाल किया मोदी सरकार ने, और abvp तमाम स्क्रूटनी करता रहा कि ये लेक्चर होगा या नहीं होगा, ये नाटक होगा या नहीं होगा, और तमाम यूनिवर्सिटीज़ में एक तरीके से पोलराइजेशन करने की कोशिश की गई, चाहे वो आईआईटी में, आईआईटी मद्रास में पेरियार अंबेडकर स्टडी सर्कल की बात हो, चाहे वो हैदराबाद यूनिवर्सिटी में रोहित वेमुला की बात हो, चाहे केएम कॉलेज में मुजफ्फरनगर बाकी की फिल्म स्क्रीनिंग की बात हो, हम देखते हैं कि किस तरीके से abvp का इस्तेमाल करके यूनिवर्सिटीज़ में हंगामा किया गया, एक पोलराइजेशन की कोशिश की गई। ये अटैक अपने आप में एक बहुत बड़ा अटैक है, क्योंकि ये यूनिवर्सिटीज़ जो ऐसी स्पेसेस हैं जहाँ पर हम नए विचार पैदा करते हैं, जहाँ पर हम एक आज़ादी चाहते हैं ताकि हम खुलकर डिबेट कर पाएँ, बातचीत कर पाएँ, वहाँ के उस, उस एनवायरनमेंट पे, उस एनवायरनमेंट पे यूनिवर्सिटीज़ पे एक ये बहुत बड़ा हमला है, जहाँ पे एक डर का माहौल बिठा दिया गया, जहाँ पे बात करने पे पाबंदी लगा दी गई। तो इस मोदी सरकार को, इस तरीके की सरकार को, इस फैशिस्ट सरकार को जो अपने स्टूडेंट विंग का इस्तेमाल करके यूनिवर्सिटीज़ को बर्बाद कर रही है, हमें रोकना है और 2019 में यूनिवर्सिटीज़ को बचाने के लिए वोट करना बहुत ज़रूरी है।